हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जो टॉपिक शुरू करने वाले हैं वो हमारा 11th क्लास का चैप्टर नंबर फाइव है। और ये चैप्टर नंबर फाइव जो हम स्टार्ट करने वाले हैं, इसका नाम है कॉम्प्लेक्स नंबर। कॉम्प्लेक्स नंबर इसको हम बोलते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे ये कॉम्प्लेक्स नंबर्स होते क्या हैं, ये आए कहाँ से हमारे पास। हमने पूरा नंबर सिस्टम पढ़ रखा है टेंथ तक, लेकिन अभी तक हमने कॉम्प्लेक्स नंबर को छोड़ रखा था टेंथ तक। सबसे पहले हमने नेचुरल नंबर के बारे में पढ़ा, नेचुरल नंबर के बाद हमने इंटीजर के बारे में पढ़ा, इंटीजर के बाद हमने रियल नंबर, इंटीजर के बाद हमने रैशनल नंबर्स के बारे में पढ़ा, फिर हमने टेंथ क्लास में, नाइन्थ क्लास में इरेशनल के बारे में भी पढ़ा, फिर टेंथ क्लास में हमने रियल नंबर्स को जाना कि रियल नंबर्स क्या होते हैं, फिर ये हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर आए। कैसे आए कि हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आई, x square plus one is equal to zero type. ये एक ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन आई, जब हम इसको सॉल्व करने लगे तो हमारे पास पहली बार जो हुआ, जो माइनस वन का हमने स्क्वायर रूट करा। और हम जब टेंथ क्लास में होते हैं तो हम ध्यान रखना, ध्यान देना इस बात पे, जब b square minus four a c less than zero आप करते थे तो आप उसके लिए लिखते थे फोर नो रियल रूट्स। क्या लिखते थे आप? फोर नो रियल रूट्स। इसके क्या होंगे? कोई रियल रूट नहीं होगा। ठीक है, इसके लिए आप क्या लिखते थे? कोई रियल रूट नहीं होगा, यही आप लिखते थे। सो, अगर रियल रूट नहीं होगा टेंथ में तो हमारा काम खत्म हो जाता था। ये बोलते कि भाई रियल रूट नहीं होगा, रियल रूट नहीं हो तो होगा तो फिर कौन सा रूट होगा। सो, हमने इसको थोड़ा और पढ़ना शुरू करा। Square root of minus one को लिए रियल रूट ना होकर b square minus four a c जब भी लेस देन जीरो होगा तो ऐसे नंबरों को ऐसी जगह पर हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर्स आने लगे। ऐसी जगह पे हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर, लेकिन कॉम्प्लेक्स नंबर आए कहाँ से? उसके लिए पहले एक इमेजिनरी नंबर हमने सपोज करा जिसकी हमने वैल्यू रखी square root of minus one. एक वैल्यू रखी हमने आयोटा जिसकी वैल्यू होती थी square root of minus one. ये हमने एक सपोज करा, एक ऐसा नंबर सपोज करा, कॉम्प्लेक्स नंबर को हम इमेजिनरी नंबर्स भी बोलते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना ये हमारी इमेजिनेशन के अंदर है कि जब भी हमारा b square minus four a c less than equal to less than zero होता है तब हमारे पास रियल रूट्स नहीं आते, हमारे पास कैसे रूट्स आते हैं? कॉम्प्लेक्स नंबर्स आते हैं। तो हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर्स के लिए सबसे पहले हमने एक इमेजिनरी वैल्यू अज्यूम करी जिसका नाम हमने रखा आयोटा। क्या रखा हमने इसका नाम? आयोटा। इसका नाम हमने रखा जी आयोटा। आयोटा की वैल्यू हमने कितनी रखी? Square root of minus one रखी। आयोटा की वैल्यू हमने कितनी सपोज करी भाई? Square root of minus one suppose करी।
अब इसके बाद हमने क्या करा, iota square root of minus one आपने सपोज कर लिया, तो हमने कैलकुलेट करना शुरू करा भाई आयोटा स्क्वायर क्या होगा। तो हमने square root of minus one का स्क्वायर किया होगा तो वहाँ पे माइनस वन वैल्यू आई। फिर हमने आयोटा क्यूब फाइंड करा, तो यानी कि आयोटा इंटू आयोटा स्क्वायर किया हमने वहाँ पर। तो आयोटा स्क्वायर तो हमारा वैसे ही माइनस वन था, उसको आयोटा से और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस आयोटा आ जाएगा। कितना आ जाएगा, माइनस आयोटा आ जाएगा। ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। इसके बाद आयोटा फोर, इसके बाद हमने क्या करा, आयोटा की पावर फोर करी, जो हमारा बनेगा iota square into iota square बनेगा, यानी कि minus one into minus one बनेगा, यानी कि यहाँ बनेगा वन। फिर हम आयोटा फाइव के पास आए। आयोटा फाइव जब हमने किया तो यहाँ हमारी वैल्यू बनी आयोटा फोर इंटू आयोटा, तो आयोटा फोर तो वन हो जाता है, तो सिंपली रह जाएगा आपके पास आयोटा। फिर इसके बाद हमारे पास वैल्यू आई iota square, iota six sorry, तो आयोटा सिक्स हुआ हमारे पास iota four into iota square, जिसकी वैल्यू बनी हमारे पास आयोटा स्क्वायर, जिसका आंसर बना माइनस वन। फिर हमारे पास वैल्यू आई आयोटा सेवन, जो हमारे पास वैल्यू बनी iota four into iota three, यानी कि यहाँ हमारे पास कितना बनेगा one into iota three, iota three कितना होता है हमारा माइनस आयोटा। फिर हमारे पास आयोटा एट आया, फिर हमने करा iota four into iota four, one into one हो गया, आंसर आ गया वन। फिर हमारे पास आयोटा नाइन आएगा, यानी कि हमने देखा कि पहले हमारे पास आयोटा नाइन भी एक बार निकाल लेते हैं, होगा iota four into iota four into iota, यानी कि one into one into iota आपके पास आएगा। तो सिंपल है, देखो हमारे पास आयोटा की वैल्यू आई थी square root of minus one, फिर हमने आयोटा स्क्वायर किया उसकी value minus one, iota cube की वैल्यू आई माइनस आयोटा, आयोटा फोर की वैल्यू आई वन, आयोटा फाइव की वैल्यू सेम आयोटा आ गई, आयोटा सिक्स की वैल्यू वो आई जो आयोटा स्क्वायर की होती है, आयोटा सेवन की वो वैल्यू आई जो आयोटा क्यूब की होती है, आयोटा एट की वैल्यू वो आई जो आयोटा फोर होती है, आयोटा नाइन की वैल्यू फिर दोबारा आयोटा आ जाएगी, आयोटा टेन क्या हो जाएगा आयोटा स्क्वायर, आयोटा इलेवन कितना हो जाएगा आयोटा क्यूब, आयोटा ट्वेल्व कितना हो जाएगा आयोटा ट्वेल्व हो जाएगा आयोटा फोर। यानी कि ये हमारे पास एक पावर्स में एक साइकिल चल रही है। हर बार जब भी हम चार पावर से आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास फिफ्थ पावर पे आयोटा आ जाएगा, सिक्स पावर पे आयोटा स्क्वायर आ जाएगा, सेवन्थ पावर पे आयोटा क्यूब आ जाएगा, एट्थ पावर पे हमारा आयोटा फोर हो जाएगा। तो जब भी हमें वैल्यूज़ निकालनी है आयोटा की कितनी भी बड़ी पावर, जैसे मान लो हमसे पूछा जाए कि find the value of iota fifty two, हमसे इतना पूछा गया, तो हम ये करेंगे कि आयोटा जो भी हमें आयोटा दी की पावर दी जाएगी हम उसको करेंगे फोर से डिवाइड, क्योंकि साइकिल किसमें है फोर में, पावर फोर में, तो हम आयोटा फिफ्टी टू को पावर फोर से डिवाइड करेंगे, तो ये तो हमारा पूरा पूरा कैंसिल होता है। जब हमारा पूरा कैंसिल होएगा तो आंसर आएगा वन हमेशा। अब हमसे पूछा जाए आयोटा फिफ्टी थ्री निकालो, तो हमने देखा भाई इसमें फिफ्टी थ्री में रिमाइंडर कितनी बच रही है, पावर वन बच रही है, तो आंसर कितना आ जाएगा वन आ जाएगा।
इसमें पूछा जाए हमसे भाई आयोटा 54 निकालिए तो कितनी पावर बची इसमें? आयोटा 2 बची, तो आयोटा 2 कितना होता है? माइनस वन होता है। आयोटा 55 पूछा जाए तो कितना वैल्यू बचेगा? आयोटा 3 बचेगा। आयोटा 3 कितना होता है? माइनस आयोटा होता है। आयोटा 56 फिर दोबारा हमारा 4 का मल्टीपल हो गया, आंसर आ जाएगा 1। तो यानी कि हमें कोई भी पावर पूछी जाए आयोटा की, हमें क्या करना है, पहले उस पावर को 4 से डिवाइड करना है और ये देखना है कि वो कितनी पावर उसमें बच रही है। अगर आयोटा रिमाइंडर 3 बच रहा है तो माइनस आयोटा आंसर वैल्यू आ जाएगी, आयोटा स्क्वायर बच रहा है तो माइनस वन हो जाएगा। इस तरीके से हमें आयोटा की पावर के बारे में सोचना है। ये तो हुआ एक आयोटा के अंदर जो एक स्पेशल बात, स्पेशल कैटेगरी जो चल रही थी उसको हमने पढ़ा। इसके बाद हमने एक नंबर फॉर्म करा, एक कॉम्प्लेक्स नंबर हमने लिखा कि कॉम्प्लेक्स नंबर होता क्या है। सो कॉम्प्लेक्स नंबर को हमने बोला, एक कॉम्प्लेक्स नंबर, कॉम्प्लेक्स नंबर को हमने बोला, कॉम्प्लेक्स नंबर हमारा क्या हुआ, it is a number, it is a number which represented in the form of a plus iota b, where a and b both are real numbers. तो कोई भी नंबर जो a plus iota b की फॉर्म में लिखा जा सके, कोई भी नंबर जो a plus iota b की फॉर्म में लिखा जा सके उसको हम कहते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। ठीक है, तो इसी को कर-, करते हुए हम एक्सरसाइज Ncert की शुरू करते हैं। अब I hope so आपको बेसिक समझ में आ गया होगा अभी फ़िलहाल इतना तो जितना अभी हमें क्वेश्चंस में रिक्वायर्ड एक्सरसाइज 5.1 के लिए। तो अभी हम एक्सरसाइज 5.1 Ncert की सॉल्व करना शुरू करेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा Ncert का था 5 iota into minus three by five iota. तो हमेशा ध्यान रखना आयोटा की जो मल्टीप्लाई एडिशन सब्ट्रैक्शन ऐसी होती है जैसे हम अलजेब्रा में करते हैं एक्स के साथ, क्योंकि एक्स और एक्स आपस में मल्टीप्लाई होते हैं, कांस्टेंट कांस्टेंट से मल्टीप्लाई होता है, उसी लॉजिक से हमें चलना है। तो ये कांस्टेंट इस कांस्टेंट से मल्टीप्लाई होगा तो वैल्यू कितनी आएगी, माइनस थ्री। आयोटा आयोटा से मल्टीप्लाई होगा तो कितना आएगा, आयोटा स्क्वायर आएगा। तो minus three into iota square कितना होगा आपका, माइनस वन हो जाएगा आयोटा स्क्वायर, और minus three into minus one कितना हो जाएगा आपका, आंसर आ जाएगा 3।
सिंपल है। सेकंड क्वेश्चन जो आपकी एक्सरसाइज 5.1 में दिया हुआ है कि आयोटा प्लस आयोटा कितना होता है, वैसे ही आपको याद होना चाहिए आयोटा प्लस आयोटा हमेशा टू आयोटा हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन आपका है आयोटा इनवर्स निकालिए भाई। आयोटा इनवर्स कितना बनेगा आपके पास, वन बाई आयोटा लिखेंगे इसको। आयोटा जैसे रूट टू को, स्क्वायर रूट को कभी आप डिनोमिनेटर में नहीं छोड़ते, ऐसे ही आयोटा भी कभी डिनोमिनेटर में नहीं छोड़ा जाएगा। जब भी आयोटा डिनोमिनेटर में आएगा हम उसको आयोटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो ये हो गया आयोटा इंटू वन और ये आयोटा इंटू आयोटा, तो कितना हो गया iota into iota upon iota square आ गया। तो आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या है, माइनस वन है। आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या है, माइनस वन है। तो यहाँ पर आपका आंसर आ गया थर्ड क्वेश्चन का माइनस आयोटा। देन हम फोर्थ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या है आपका, सिंपल एक समझ लो, आयोटा को एक्स रख के करो, सब समझ में आएगा। Three bracket seven plus seven iota plus iota seven plus iota, बस आपको ब्रैकेट ओपन करना है, आयोटा वाले आयोटा से ऐड होंगे और जो आयोटा की पावर है उसको यूज करेंगे। तो यहाँ पर कितना करेंगे, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन करेंगे, यहाँ ट्वेंटी वन आयोटा आएगा, यहाँ सेवन आयोटा आएगा, यहाँ सेवन आयोटा स्क्वायर आएगा। तो यहाँ पर twenty one iota plus seven iota twenty eight iota हो जाएगा और ट्वेंटी वन माइनस सेवन कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, fourteen plus twenty eight iota हो जाएगा। सिंपल है, आयोटा को आयोटा के साथ ऐड करा, आयोटा स्क्वायर की प्रॉपर्टी यूज करी और ये एक नंबर बन गया। तो ये A plus B, A plus iota B की फॉर्म में एक आपका कॉम्प्लेक्स नंबर आ चुका है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव को डिस्कस करेंगे। One minus iota bracket minus minus one plus six iota, iota six लिखो या सिक्स आयोटा लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। सिंपल ब्रैकेट ओपन करना है भाई और कुछ नहीं करना है इसमें, तो क्वेश्चन आप अपने आप भी कर सकते हो उसको। कितना हो जाएगा, माइनस वन और प्लस प्लस वन, तो आंसर आ जाएगा टू इसका, और minus iota minus six iota minus seven iota आ जाएगा इसका आंसर। सिंपल आप इसको अपने आप भी कर सकते हो। इसके बाद ये भी सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो आपके Ncert में दिया हुआ है, वन बाई फाइव को फोर से सब्ट्रैक्ट कर दो और टू आयोटा बाई फाइव को minus five iota by two से ऐड कर दो या सब्ट्रैक्ट कर दो, जो भी आपको करना है। इसमें ब्रैकेट ओपन करोगे ना आप तो इमेजिनरी नंबर इमेजिनरी से ऐड हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, और रियल नंबर रियल नंबर से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। इसको आप अपने आप, ऐसी सेवन्थ क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं है, ब्रैकेट ओपन करना है, आयोटा वाला नंबर आयोटा से ऐड होगा और बिना आयोटा वाला बिना, देखो यहाँ से कर सकते हो। सेवन्थ क्वेश्चन में आयोटा वन बाई थ्री है, प्लस फोर लिख लो, रियल नंबर को एक साथ लिख लो, और ये माइनस माइनस कितना है, प्लस फोर बाई थ्री एक साथ लिख लो, यहाँ आयोटा कॉमन ले लो, यहाँ कितना हो जाएगा आपके पास सेवन बाई थ्री हो जाएगा, यहाँ प्लस वन बाई थ्री हो जाएगा और यहाँ माइनस वन हो जाएगा। तो ये कितना हो गया आपके पास भाई, फोर थ्री ज़ा twelve, twelve plus four sixteen plus seven seventeen by three, ठीक है, फोर थ्री ज़ा twelve plus sixteen plus seventeen by three plus iota. यहाँ देखिए एलसीएम यहाँ भी थ्री आ जाएगा, ये कितना होगा eight minus three, eight minus three कितना हो जाएगा फाइव, तो ये आपका आंसर आ जाएगा इसमें। ठीक है, इस तरीके से हम आयोटा वाले आयोटा के साथ ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Ncert में one minus iota, one minus iota की पावर फोर। तो कैसे लिखेंगे इसको, वन माइनस आयोटा की पावर स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो हम करेंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी कि A square plus B square minus two A B. तो यहाँ आयोटा स्क्वायर आया, देखो आपके पास आयोटा स्क्वायर कितना होता है माइनस वन, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है माइनस वन होती है, तो कितना हुआ वन माइनस वन, बचा कितना आपके पास खाली माइनस टू आयोटा का स्क्वायर। तो वन माइनस वन तो कैंसिल हो गया। यहाँ पे हमने फॉर्मूला कौन सा लगाया है, A square plus B square minus two A B, A minus B का होल स्क्वायर था और उसके ऊपर भी स्क्वायर है तो उसके उसके ऊपर जो स्क्वायर है वो एज इट इज लिख दिया। तो यहाँ हमारा वन वन कैंसिल हो गया, माइनस टू आयोटा का स्क्वायर बन गया। अब देखो माइनस टू का स्क्वायर तो बनेगा प्लस फोर, लेकिन आयोटा का स्क्वायर क्या बनेगा माइनस वन, तो माइनस फोर इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपके पास one by three plus three iota cube है, इसको आप अपने आप एक ए प्लस बी का होल क्यूब लगाइए, दोनों में से कोई सा भी फॉर्मूला यूज़ कर लीजिए। इस क्वेश्चन को अपने आप कीजिए। सेम नीचे वाला क्वेश्चन नंबर टेन भी आपको अपने आप करना है। नाउ क्वेश्चन नंबर, अब आप तक आपका अगला कंसेप्ट आता है जो क्वेश्चन नंबर इलेवन से शुरू होते हैं हमारे पास, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को पढ़ने से पहले मैं आपसे एक सिंपल सा चीज़ पूछता हूँ कि इनवर्स का मीनिंग क्या होता है। अगर आपको इनवर्स का मीनिंग समझ में आएगा तो ही तो आप कॉम्प्लेक्स नंबर में मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मतलब समझ पाओगे। दो इनवर्स होते हैं, एक एडिटिव इनवर्स, एक मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो एडिटिव इनवर्स क्या होते हैं हमारे भाई, ऐसे दो नंबर जिसको ऐड करने से जीरो आ जाए वो हमारे एडिटिव इनवर्स होते हैं, यानी कि टू का एडिटिव इनवर्स क्या बनता है हमारे पास माइनस टू बनेगा, क्योंकि टू माइनस टू क्या होता है जीरो होता है, और जीरो क्या होती है आइडेंटिटी होती है, एडिटिव आइडेंटिटी होती है। ऐसे ही यहाँ पर ए इंटू बी करने से अगर वन आ जाए तो बी क्या होगा, ए का इनवर्स होता है। जैसे two into one by two करते हैं तो हमारे पास आंसर आता है वन, तो यानी कि वन बाई टू क्या होता है हमारा टू का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, इसीलिए कहलाता है क्योंकि उससे को मल्टीप्लाई करने से हमारे पास मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आती है। अब हम आते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर के पास कि कॉम्प्लेक्स नंबर्स में हम इनवर्स कैसे निकालेंगे। उससे पहले हम एक प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। इनवर्स निकालने से पहले मैं आपको एक प्रॉपर्टी एक्सप्लेन करना चाहता हूं जिसमें दो टर्म नहीं आएंगी आपके पास। एक तो मॉडुलस ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर आपके पास आएगा, एक कॉन्जुगेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, इसको कहते हैं कॉन्जुगेट, जेड का कॉन्जुगेट। कॉन्जुगेट इसको जेड पे अगर, या जेड क्या है, कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर है, अगर उस पर आप बार लगा देते हो ऐसे, उसको हम कहते हैं कॉन्जुगेट। अब कॉन्जुगेट का मीनिंग क्या होता है पहले ये समझो।
जैसे मान लो आपको ये आपको एक्सिस में बता रहा हूँ, मान लो ये रियल एक्सिस है, कॉम्प्लेक्स प्लेन बोलते हैं इसको, गॉसियन प्लेन भी बोलते हैं, आर्गंड प्लेन भी बोलते हैं, कोई भी बोल लो। यहाँ पर आपका रियल एक्सिस है, यहाँ आपका इमेजिनरी एक्सिस है, यहाँ रियल नंबर्स है, यहाँ इमेजिनरी नंबर्स हैं। आपने कोई नंबर लिया है z equal to a plus iota b, आप उसका कॉन्जुगेट निकाल लो। कॉन्जुगेट क्या होता है, उसकी मिरर इमेज होती है, किसकी, इस नंबर की। तो यानी कि अगर आपके पास ए प्लस आयोटा बी है तो उसका मिरर इमेज कितना बनेगा, ए माइनस आयोटा बी। या सिंपल सिंपल साधारण भाषा में कहूँ तो जब भी आपको कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर मिले तो जो बी के आयोटा बी के साथ जो साइन है आप उसका उल्टा कर देंगे। अगर ए प्लस आयोटा बी का कॉन्जुगेट पूछे तो आप ए माइनस आयोटा बी लिखोगे, और ए माइनस आयोटा बी का कॉन्जुगेट पूछे तो आप हमेशा ए प्लस आयोटा बी लिखोगे। सिंपल सी बात है। अब मॉडुलस क्या होता है सर, मॉडुलस क्या होता है, देखो जो मॉडुलस अगर आपको ए प्लस आयोटा बी का फाइंड करना है, मॉडुलस क्या होता है, डिस्टेंस होता है उस पॉइंट का ओरिजिन से। मॉडुलस क्या होता है, डिस्टेंस होता है उस पॉइंट का ओरिजिन से, या लेंथ बोल दो आप, इसकी जो लेंथ होती है वो क्या होती है, ओरिजिन से कितनी लेंथ लेता है ए प्लस आयोटा बी, वो भी बोलते हैं। तो उसकी वैल्यू क्या होती है मॉडुलस ऑफ जेड की, ए प्लस आयोटा बी में square root of a square plus b क्या होता है, ये आपका किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए ए प्लस आयोटा बी के लिए मॉडुलस ऑफ जेड क्या फॉर्मूला बनता है, square root of a square plus b square बनता है। अब देखिए एक प्रॉपर्टी है हमारे पास कि जेड और जेड कॉन्जुगेट की अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो हमेशा आपके पास मॉडुलस ऑफ जेड स्क्वायर आएगा। कैसे आएगा वो देखते हैं। भाई हमने लेफ्ट हैंड साइड को लिया, जेड इंटू जेड कॉन्जुगेट को लिया, ए प्लस आयोटा बी को हमने लेते हुए चल रहे हैं, a plus iota b conjugate क्या हो जाएगा इसका, ए माइनस आयोटा बी। अभी मैंने आपको समझाया कॉन्जुगेट क्या होता है, जो बी आयोटा बी के आगे अगर आगे साइन जो है अगर प्लस का दिया है तो कॉन्जुगेट में माइनस का आ जाएगा। तो ए प्लस आयोटा बी और ए माइनस आयोटा बी आपके पास आ गया। ब्रैकेट ओपन करोगे या नहीं भी करोगे तो a plus b a minus b कितना होता है सर, ए प्लस बी और ए माइनस बी हमेशा a square minus b square होता है, तो वो लगाएंगे। तो यहाँ a square minus iota square b square है, तो आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या है आपके पास माइनस वन, तो ये आ जाएगा माइनस वन माइनस वन, तो ये बन जाएगा आपके पास a square plus b square. और मैंने आपको मॉडुलस जेड की वैल्यू कितनी बताई थी भाई, square root of a square plus b square. तो आप इसका मतलब जेड इंटू जेड कॉन्जुगेट किसके बराबर आ रहा है, मॉडुलस ऑफ जेड स्क्वायर के। एक बात समझ में आई। अब हम आते हैं अपने इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो हमने टॉपिक शुरू करा था वो तो बीच में कहीं रह गया, उसको वापस लाते हैं। Z into Z conjugate equal to mod Z square अभी हमने पढ़ा, तो यानी कि अगर mod Z square left hand side आएगा तो डिनोमिनेटर में आएगा, और ये जेड अगर left hand right hand side जाएगा तो ये वन बाय जेड बन जाएगा।
तो वन बाई जेड को हम क्या लिखेंगे? जेड इनवर्स लिखेंगे। वन बाई जेड को हम क्या लिखेंगे? जेड इनवर्स लिखेंगे। यानी कि inverse of any complex number is Z conjugate upon modulus Z square. यानी कि फॉर्मूला क्या है हमारे पास इनवर्स ऑफ जेड का? Inverse of Z of any, यानी कि inverse of any complex number is Z conjugate upon उसका कॉन्जुगेट और उसमें उसका मॉडुलस का स्क्वायर। ये जेड इनवर्स यानी कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का फॉर्मूला बना। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर इलेवन से हम Ncert के शुरू करते हैं। देखो जो Ncert में क्वेश्चन दिया हुआ है वो पहला 11th question है आपके पास, find the multiplicative inverse of the complex number. मैं एक क्वेश्चन कराऊंगा, ट्वेल्थ आपको अपने आप करना पड़ेगा, फिर थर्टीन और फोर्टीन समझाऊंगा। तो फोर माइनस थ्री आयोटा हमको दिया हुआ है, इसका हमें मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है। क्या निकालना है हमें से? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालना है हमको। तो कैसे निकालेंगे भाई मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का फॉर्मूला हमने पढ़ा है, Z inverse is equal to Z conjugate upon mod Z square. तो जेड हमारा कितना है? फोर माइनस थ्री आयोटा। तो कॉन्जुगेट क्या हो जाएगा? Four plus three iota, minus था तो प्लस हो गया। Mod Z square, A square plus B square का क्या करेंगे हम? मॉड जेड क्या होता है? A square plus B square का स्क्वायर रूट। ए कितना है हमारा? फोर, बी कितना है हमारा? थ्री। ए कितना है हमारा? फोर, बी कितना है? थ्री, दोनों का स्क्वायर करेंगे और स्क्वायर रूट का स्क्वायर हो जाएगा तो कितना आ जाएगा value? Twenty five. Square root of A square plus B square होता है और यहाँ पर उसका स्क्वायर भी हो रहा है तो उसका स्क्वायर स्क्वायर रूट से कट जाएगा, सिक्सटीन प्लस नाइन आपके पास ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो जेड इनवर्स कितना हो गया फिर? Four plus three iota upon twenty five. अब वेरीफाई करते हैं कि सर आप तो कह रहे थे कि जब दो, यानी कि अगर ये जेड से मल्टीप्लाई होगा, ये अगर ये अपने ओरिजिनल क्वेश्चन से मल्टीप्लाई होता है तो आंसर वन आना चाहिए ना, क्योंकि प्रॉपर्टी क्या होती है? Z into Z inverse is always one. अब इसको वेरीफाई करते हैं, चलो। तो जेड इंटू जेड इनवर्स हम अगर कर रहे हैं तो जेड की वैल्यू है four, four minus three iota और जेड इनवर्स हमारे पास कितना आया है? Four plus three iota upon twenty five. तो जेड इंटू जेड इनवर्स देखो कितना होगा, four minus three iota bracket four plus three iota upon twenty five. Bracket open करेंगे तो कितना हो जाएगा? Sixteen plus nine upon twenty five, और twenty five upon twenty five कितना होता है? वन होता है। तो देखो जेड इंटू जेड इनवर्स हमारे पास कितना आ गया? वन आ गया। सिंपल है ये, समझ में आया आपको मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का कंसेप्ट। नेक्स्ट पे आते हैं हम। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें z is equal to हमारे पास है root five plus three iota. Z हमारे पास कितना है? Root five plus three iota. तो जेड इनवर्स कितना बन जाएगा भाई? Z conjugate upon mod Z square. तो आप इसको अपने आप सॉल्व करना, ये आपके लिए होमवर्क हो गया। नेक्स्ट हम आते हैं z is equal to iota. अब यहाँ थोड़ा बहुत बच्चों को कन्फ्यूजन हो जाता है क्योंकि वो कॉन्जुगेट के लिए हमेशा ए प्लस आयोटा बी के लिए रेडी रहते हैं, उनको नहीं समझ में आता जब खाली आयोटा हो जाएगा जेड आपका तो उसका कॉन्जुगेट क्या होगा? माइनस आयोटा होगा। क्योंकि मैंने क्या बोला है, जो आयोटा के आगे साइन है उस आगे जो भी साइन दिया हुआ है उसको आपको बस चेंज करना है कॉन्जुगेट के लिए। तो आयोटा दिया हुआ है तो कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा? माइनस आयोटा हो जाएगा। अब मॉड जेड स्क्वायर की बात करेंगे मॉड जेड कितना होगा, square root of A square plus B square, B की वैल्यू तो यहाँ पे वन है, उसका स्क्वायर करेंगे, वन का स्क्वायर करेंगे वन, और स्क्वायर रूट करेंगे तो भी वन, तो मॉड जेड स्क्वायर इसका यहाँ पर आ जाएगा आपका वन आ जाएगा। तो जेड इनवर्स कितना बनेगा, Z conjugate upon mod Z square, जिसकी वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर माइनस आयोटा। अब लास्ट क्वेश्चन आपको फोर्टीन क्वेश्चन जो दिया हुआ है आपको Ncert में, वो दिया हुआ है कि भाई इसको सिंप्लीफाई कीजिए। क्या करना है इसको सिंप्लीफाई, तो सिंपल सा है, न्यूमरेटर में क्या है, ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्म लग रहा है। हमें क्या करना है, ए प्लस बी और ए माइनस बी को सॉल्व करेंगे, क्या आता है, A square minus B square. हमने क्या लगाया, A square minus B square, और नीचे क्या है, सिर्फ एक ब्रैकेट ओपन करना है, तो ये रूट थ्री रूट थ्री से कैंसिल हो जाएगा, ये रूट टू आयोटा बेटा एज इट इज आएगा क्योंकि ये गलती से कट गया है मुझसे, तो root three root three minus हो जाएगा, तो root two plus root two को हम ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, टू रूट टू आ जाएगा, टू रूट टू आ जाएगा। और इसको हम ऐड करेंगे, आयोटा स्क्वायर कितना हो जाएगा, माइनस वन, तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, नाइन प्लस फाइव फोर्टीन हो जाएगा, टू रूट टू आयोटा। मैंने आपको बताया आयोटा और स्क्वायर रूट कभी डिनोमिनेटर में नहीं छोड़ना है, तो क्या करना है, उसको रैशनलाइज करना है root two iota root two iota से, और रैशनलाइज करते हुए हम इसकी वैल्यू पर आ जाएंगे। तो इस तरीके से हमें इसको सिंप्लीफाई करना था। I hope so आपको समझ में आया होगा। वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहिए भाई। Thank you very much.